सवाल नमबर एक दादा के इंतकाल के वक्त नभी सलल्लाहु अलेही वसल्लम की उम्र क्या थी? आपके आप्शन्स है A. चार साल B. छे साल C. आठ साल D. दस साल आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है C. आठ साल सवाल नमबर दो नभी सलल्लाहु अलेही वसल्लम मक्का में किस लकब से मशहूर थे? आपके आप्शन्स है A. सादिक और अमीन B. सादिक और आलिम C. सादिक और करीम D. करीम और अमीन आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है A. सादिक और अमीन सवाल नमबर तीन नबी सालिल्लाहु अलिह वसल्लम खदीजा रजियल्लाहु ताला अनहा के तिजारती काम से कहां गए थे? आपके आप्शन्स है A. यमन B. इराक C. हबशा यानि थोपिया D. शाम यानि सीरिया आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है D. शाम देश यानि सीरिया सवाल नमबर चार हजरत खदीजा रजियल्लाहु अनहा के कौन से गुलाम नबी सालिल्लाहु अलिह वसल्लम के साथ किजारती सफर में थे? आपके आप्शन्स है आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है C. मैसरा सवाल नमबर पाँच हजरत खदीजा रजियल्लाहु अनहा से निकाह के वक्त नबी सल्लाहु अलिह वसल्लम की उम्र क्या थी? आपके आप्शन्स है A. बीस साल B. पचीस साल C. तीस साल D. पाइतिस साल आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है B. पचीस साल सवाल नमबर छे नबी सल्लाहु अलिह वसल्लम से निकाह के वक्त हजरत खदीजा रजियल्लाहु अनहा की उम्र क्या थी? आपके आप्शन्स है A. तीस साल B. पैतिस साल C. चालिस साल D. पैतालिस साल आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है C. चालिस साल सवाल नमबर साथ नभी सल्लिल्लाहु अलेही वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी का नाम क्या था? आपके आप्शन्स है A. उम्मे कुलसूम रजियल्लाहु अनहा B. रुकैया रजियल्लाहु अनहा C. फातिमा रजियल्लाहु अनहा D. जैनब रजियल्लाहु अनहा आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है D. जैनब रजियल्लाहु अनहा सवाल नमबर आठ नभी सल्लिल्लाहु अलेही वसल्लम की सबसे छोटी बेटी का नाम क्या था आपके आप्सेंस है A. फातिमा रजियल्लाहु अनहा B. रुकैया रजियल्लाहु अनहा C. उम्मे कुलसूम रजियल्लाहु अनहा D. जैनब रजियल्लाहु अनहा आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है A. फातिमा रजियल्लाहु अनहा सवाल नमबर नौ आपके options है आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है सवाल नमबर दस नभी सल्लाहु अलेहिवसल्म के मुह बोले बेटे का क्या नाम था आपके options है आपके options है आपके बिलाल बिन रबाह रजी अल्लाहु अन्हूं आपका वक्त शुरू होता है अब सही जवाब है C. जैद बिन हारिसा रजियल्लाह वन